हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक ऐसी पढ़ेंगे दोस्तों जिसे लिखा था Charles Lamb ने और उन्होंने इसका टाइटल दिया था the old and a new school master, क्योंकि वह अपने आप को old Master कहने लगे थे। इसका कारण यह था दोस्तों कि उन्हें सिर्फ इंग्लिश के फ्रेजेस आते थे और बहुत चीज़ें नहीं आती थी, और वह अपने आप को क्रिटिसाइज़ करने लगते हैं और बताते हैं कि किस तरह जो न्यू मास्टर्स आ रहे हैं, न्यू स्कूल मास्टर, वो सारी भाषाएँ जानते हैं और हमेशा सीरियस रहते हैं, पर उनका बहुत सारा सेक्रीफाइस भी है और उनकी लाइफ मतलब कि उनकी जो वाइफ होती है और उनके फैमिलीज़ मेंबर को भी सेक्रीफाइस करना पड़ता है। उनमें क्या-क्या सेक्रीफाइसेस हैं और वो कैसे old टीचर बन गए, यह सब हम इस ऐसे में जानेंगे दोस्तों। पर फिलहाल हम Charles Lamb के भी बारे में जान लेते हैं क्योंकि यह भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है। तो Charles Lamb का जन्म होता है दोस्तों 10 फरवरी 1775 में यूके में, और इनकी मृत्यु हो गई थी 27 दिसंबर 1834 में। इन्होंने काफ़ी सारे नॉवेल्स, बुक्स, एसेज लिखे, जिसमें से एक इम्पॉर्टेंट एसे था दोस्तों एसे ऑफ इलिया और टेल्स फ्रॉम शेक्सपियर्स। इन्होंने काफ़ी सारे और भी लिखे। अगर आपको ये जानने हो तो कमेंट सेक्शन में बताएँ, मैं उन पर भी वीडियो बना दूंगा। तो आइए दोस्तों इस एसे को स्टार्ट करते हैं जिसका नाम है दोस्तों the old and a new school master. Essay की शुरुआत में दोस्तों ये जो चार्ल्स हैं वो अपने आप को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, क्योंकि ये कहते हैं कि मैंने सिर्फ कुछ इंग्लिश के फ्रेजेस पढ़ लिए, टेंसेस पढ़ लिया और मैं अपने आप को मास्टर कहने लगा। मुझे ये ज्योग्राफी का नॉलेज नहीं है, मैं यहाँ तक भी नहीं जानता कि ईस्ट किधर है, नॉर्थ किधर है, साउथ किधर है। मैं सिर्फ इमेजिनेशन से यह पता कर लेता हूँ कि कौन सा और किधर है डायरेक्शन। ना मुझे एस्ट्रोनॉमी की कुछ भी नॉलेज है, मैं ग्रहों नक्षत्रों के बारे में कुछ भी नहीं जानता। मैंने सिर्फ इसे सिंपली लर्न किया हुआ है इंग्लिश और मैं जानता हूँ। ना मैं कुछ हिस्टोरिकल रिकॉर्ड जानता हूँ। और तो और अगर साइंस का कोई सब्जेक्ट आ जाए तब तो मैं और भी परेशान हो जाता हूँ, जैसे कि बोटनी वगैरह। मैं काफ़ी ज़्यादा अपने आप को old मानता हूँ क्योंकि मैंने सिर्फ इंग्लिश के कुछ फ्रेजेस पढ़े हैं एंड नथिंग एल्स। पर मैं जब भी कोई मुझसे सवाल पूछता है, कोई भी जानकार व्यक्ति, तो मैं अपने फ्रेंड्स के सर्कल्स में रहता हूँ, ताकि जो वहाँ के स्कूल मास्टर्स हैं और भी मास्टर्स, वो उसका जवाब दे दें और मुझ तक वो बातें ना आए, किसी को यह पता ना चल पाए कि मुझे इस सवाल का जवाब नहीं आता था। यहाँ पे दोस्तों चार्ल्स यह कहना चाह रहे हैं कि उस उन्हें ज़्यादा कुछ नहीं आता, पर वो मास्टर हैं और वो अपने आप को बचाते हैं किस तरह कि जैसे कि स्कूल के स्टाफ होते हैं, अदर्स जो टीचर्स होते हैं, वो उन लोगों के बीच में ही रहते हैं और अगर कोई स्टूडेंट उनसे सवाल पूछते या कोई आदमी, तो वो उन तक वो सवाल आ ही नहीं पाता, वो सोचते रह जाते हैं, तब तक कोई और जवाब दे देता है, तो इससे उन्हें फ़ायदा पहुँच जाता है और उन्हें उनका जवाब नहीं देना पड़ता है। यह सब करके वो बच रहे थे, पर वो कहते हैं कि एक दिन ऐसा हुआ कि मुझे इसका खामियाजा भुगतना पड़ा और इसी इस दिन के जो घटना है दोस्तों, उसे इन्होंने ऐसे में लिखा है कि किस तरह एक आदमी मुझे पकड़ लिया कि मुझे कुछ नहीं आता। जब मैं और वह व्यक्ति ट्रैवल कर रहे थे एक घोड़ा गाड़ी में, घोड़ा गाड़ी में जब वो जाते हैं तब वहाँ पे वो अकेले होते हैं दोस्तों, और वहाँ पे एक आ जाता है जेंटलमैन। अब ये जो जेंटलमैन है वो ये जानता था कि यह एक मास्टर हैं और इसी में वो उनसे पूछने लगता है सवाल। अब वो लोग दोनों घोड़ा गाड़ी में दोस्तों, तो उनके पास कोई दोस्त भी नहीं और कोई टीचर भी नहीं है, स्टाफ वगैरह जो कि उस प्रश्न का जवाब दे सके। पर वो जो आदमी था ना, वो सबसे पहला क्वेश्चन जो पूछता है वो पूछता है घोड़ा गाड़ी के बारे में कि घोड़ा गाड़ी कैसे चलती है, क्या होता है और कितने किराए लगते हैं, कहाँ कहाँ का कितना किराया है। यह सब बातें चार्ल्स को पता थी, इसलिए वो सारी बातें बोल सकते थे। पर ये सब बातें कुछ ही देर चलती है और अचानक वो व्यक्ति पूछ बैठता है कि अच्छा, स्मिथफील्ड के बारे में आप कुछ जानते हैं क्या? स्मिथफील्ड में प्राइसेस कितनी है कैटल्स के, यानी कि घोड़ा घोड़ों के कितने प्राइसेस पड़ जाते हैं। अब यह सब बातें चार्ल्स को नहीं पता थी। वो काफ़ी ज़्यादा सख्त हो जाते हैं और कहते हैं हाँ थोड़ा मोड़ा। इसी तरह वो किसी तरह उस बात को इधर उधर कर देते हैं और सही सही नहीं बताते हैं। उसके बाद वो आदमी लंदन रिटेल शॉप्स के बारे में पूछने लगता है कि वहाँ पे कितने रेंट लगते हैं, वहाँ पे कैटल्स रखे जा सकते हैं क्या। वो अजीब अजीब सवाल पूछने लगता है जो कि उन्हें नहीं पता थी। और नॉर्थ पोल के बारे में भी वो सवाल पूछ बैठता है जो जो उन्हें नहीं पता थी, जैसे कि उन्हें ज्योग्राफी का नॉलेज नहीं था और वो पूछ बैठता है कि नॉर्थ पोल किधर होगा ये हमारे डायरेक्शन से।
यह सब बातें वो काफ़ी ज़्यादा सोचने लगते हैं चार्ल्स, और कहते हैं कि ये सब बातों का मुझे आंसर नहीं पता है, अब मैं इसे कैसे टॉपिक चेंज करूँ। वो यही सब सोचने लगते हैं और तभी वहाँ पे घोड़ा गाड़ी रुक जाती है। तब उनकी जो डेस्टिनी है वो वहाँ पहुँच जाते हैं। तब वो समझते हैं कि चलो अब मुझे राहत मिली इस आदमी से, ये तो सवाल पे सवाल दागता जा रहा है और मैं बेइज्जत नहीं होना चाहता कि मुझे कुछ नहीं आता। पर वो समझ जाते हैं चार्ल्स, जब वो फिर से क्वेश्चन पूछता है तब वह समझ जाते हैं इस बात को दोस्तों कि जो मास उसका जो टोन था पूछने का वो मास्टर वाला टोन था, यानी कि सर वाला टोन था। वो हमेशा ऐसे क्वेश्चन पूछता था मानो अपने स्टूडेंट से पूछ रहा हो, और इसी से वो पकड़ लेते हैं कि यह भी एक मास्टर होगा, यानी कि यह भी एक अध्यापक होगा, तभी ये इतने खतरनाक खतरनाक क्वेश्चंस हमसे पूछ रहा। पर अब घोड़ा गाड़ी रुक चुकी है दोस्तों, और वो आदमी जो था वो चार्ल्स से ही नहीं, वो कॉमन मैन्स वहाँ जो खड़े थे उनसे भी क्वेश्चन पे क्वेश्चन इंक्वायरी करने लगा, और इससे वो समझ गए कि ये मास्टर चुप होने वाला नहीं है, इसके जो मास्टर टोन है वो रुक ही नहीं रहा है, वो सबको अपना स्टूडेंट समझ रहा है और लगातार क्वेश्चन पे क्वेश्चन करता जा रहा है। पर अब उन्हें समझ में आ गया था दोस्तों कि उन्हें कुछ भी नहीं आता, उन्हें सिर्फ इंग्लिश के कुछ फ्रेजेस आते हैं और उन्हीं से उनकी नौकरी हो गई है एज अ मास्टर। क्योंकि वो जिस ज़माने के हैं दोस्तों, वो कहते हैं कि मैं ओल्ड इंग्लिश मास्टर हूँ, स्कूल मास्टर हूँ, और मेरे ज़माने में सिर्फ और सिर्फ जो इंग्लिश जानता था ना, ग्रामर जानता था, वही महान टीचर था और वही टीचर कहलाने लायक भी था, और वही उन वो बच्चों को पढ़ा देता था जितना उसे आता था ग्रामर्स और इंग्लिश, और वो भी उससे सफिशिएंट थे उन बच्चों के लिए। वो अपने बच्चों को भी उतना ही पढ़ाता था। पर आजकल के जो न्यू स्कूल मास्टर हैं वो ऐसा नहीं हो सकते, वो सिर्फ ग्रामर पढ़ाकर नहीं रह सकते। उन्हें स्कूल के बेल के बजने से पहले, मतलब जब पीरियड स्टार्ट होता है उसी वक्त से बहुत पढ़ाना पड़ता है और काफ़ी ज़्यादा पढ़ाना पड़ता है, और वो काफ़ी ज़्यादा टेंस होते हैं आजकल के मास्टर्स। क्योंकि Charles Lamb ये समझ गए थे, Charles Lamb, कि ये प्रूव हो चुका है कि आपको मैं एक लेटर दिखाता हूँ। Charles Lamb अब हमें एक लेटर दिखाते हैं और कहते हैं कि देखिए मैं आपको प्रूव कर सकता हूँ कि न्यू स्कूल मास्टर जो हैं वो कितने पढ़ाकू होते हैं। पुराने के मास्टर सिर्फ ग्रामर पढ़ा लेते थे और अपने ब्लैक बोर्ड या वाइट बोर्ड के सामने आराम से खड़ा होकर उस ग्रामर को एक्सप्लेन कर लेते थे और वो सुपीरियर टीचर बन जाते थे, जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं दोस्तों। पर आजकल के जो टीचर्स होते हैं न्यू स्कूल मास्टर्स, वो काफ़ी ज़्यादा ब्रिलियंट होते हैं और उन्हें हर सिचुएशन में पढ़ाना पड़ता है। यहाँ तक कि जब स्कूल के बेल रिंग हो गई है, छुट्टी हो चुका है, तब भी वह स्टूडेंट के साथ जा रहे हैं तो कोई भी स्टूडेंट उनसे क्वेश्चन पूछ सकता है किसी भी टॉपिक से और उन्हें उनका जवाब देना पड़ेगा। न्यू स्कूल मास्टर का यही प्रॉब्लम है और इसे वो प्रूव करते हैं एक लेटर के द्वारा। दोस्तों, सिचुएशंस वो बताते हैं कि ये जो आजकल के मॉडर्न स्कूल टीचर्स या स्कूल मास्टर्स हो गए हैं, उन्हें हर चुनौती का सामना करना पड़ता है और वो अपने बच्चों को लॉन्ग लॉन्ग टाइम तक पढ़ाते ही रहते हैं और काफ़ी नई नई चीज़ें बताते हैं, जिससे वो इतना सक्षम हो जाएं कि कभी नौकरी पकड़ लें। और उन्हें जब वो वापस आके गिफ्ट्स देते हैं और कहते हैं कि मैं आज इस मुकाम में पहुंच गया हूं सर, क्योंकि आपने मुझे पढ़ाया है, तब उस स्कूल मास्टर को, जो न्यू स्कूल मास्टर है, उन्हें लगता है कि मेरी मेहनत सफल हुई। यह सब बातें आजकल के एजुकेशन सिस्टम में लागू हो चुकी है और हर मास्टर को, जो न्यू स्कूल मास्टर है, उन्हें काफ़ी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ता है। वो परेशान रहते हैं, पर उन्हें सारी चीज़ें जाननी पड़ती है। इसलिए वो आदमी जो था, वो जो न्यू स्कूल मास्टर था, वो मुझसे मास्टर टोन में काफ़ी सारे सवाल पूछता है घोड़ा गाड़ी में। मुझे उससे बुरा नहीं लग रहा है। मुझे पहले गुस्सा आ रहा था कि मैं कुछ नहीं जान रहा हूँ, पर मैं ये नहीं जानता था कि ओल्ड मा स्कूल मास्टर से न्यू स्कूल मास्टर्स काफ़ी बेहतर हो गए हैं, क्योंकि उन्हें काफ़ी ज़्यादा चीज़ों को बारे में एक्सप्लेन करना पड़ता है। उसके बाद दोस्तों चार्ल्स कहते हैं कि जो एजुकेशन सिस्टम है वही बदल चुका है, इसलिए उन्हें इतना मेहनत करना पड़ता है। हमारे टाइम में ऐसा एजुकेशन सिस्टम नहीं था और इस न्यू एजुकेशन सिस्टम के कारण उनकी जो वाइफ्स होती है उन्हें भी कष्ट झेलना पड़ता है, वो ये बताती हैं। क्योंकि जब वो काफ़ी ज़्यादा लर्न करते हैं, हर टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ते हैं दोस्तों, ताकि उनका जो बच्चा है वो सिर्फ ग्रामर में क्वेश्चन नहीं पूछता, हर एक सेंटेंस में पूछता है। तो जब वो इतना पढ़ते रहते हैं तो इसका जो प्रभाव है वो उनकी फैमिली पे भी पड़ेगा, उनकी वाइफ्स पे भी पड़ेगा, उन्हें वो कम टाइम दे सकेंगे और उन्हें उनकी वाइफ को उनका ज़्यादा केयर करना पड़ेगा। और इसी चक्कर में जो वाइफ्स होते हैं, आजकल की जो पत्नियां होती हैं, वो अपने हस्बैंड का ज़्यादा केयर करती है, क्योंकि वो इतनी मेहनत करते हैं, वो जो न्यू स्कूल मास्टर्स हैं, कि उन्हें टाइम ही नहीं मिलता अपने केयर का। तो उनका जो केयर है वो कौन कर देती है? उनकी वाइफ्स। अब उनकी वाइफ जो होती है दोस्तों, वो इतना केयर करती है तो अपना करियर बनाना ही वो भूल जाती है और वो सिर्फ यही नाम से जाना जाती है कि वो देखो उस मास्टर की वाइफ जा रही है, वो देखो उस मास्टर की वाइफ जा रही है। उनका कोई अपना अ, क्या कहते हैं, सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं होता, वो अपना क्या कह सकते हैं, अपना नाम नहीं होता, उनके थ्रू जानी जाती है कि इस मास्टर की वाइफ है। वो कौन है ये कोई नहीं जानता, बस उस मास्टर की वाइफ है तो ये एक लेडी है, बस इतना ही जान पाते हैं लोग। क्योंकि वाइफ जो होती हैं वो अपने हस्बैंड का केयर करने के चक्कर में अपना लाइफ सेक्रीफाइस कर देती है, अपने बच्चों पे सेक्रीफाइस कर देती है। और यही प्रॉब्लम्स अब आ गई हैं क्योंकि न्यू एजुकेशन सिस्टम काफ़ी ज़्यादा बर्डन पैदा करता है न्यू स्कूल मास्टर्स पे। यही इस ऐसे में वो बताना चाहते हैं और इसी पे वो कंपेयर करते हैं दोस्तों न्यू स्कूल मास्टर और old school master में। आपको मेरी एक्सप्लेनेशन कैसी लगी, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके बताएं।